Welcome back बच्चों, मैं दानियाल स्वागत करता हूं आपका kidocoder में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Octal से हेक्साडेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आप एकदम आसानी से Octal को हेक्साडेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे। उसके लिए सबसे पहले आपको ये चार्ट याद रखना होगा। ये हमारा Octal नंबर है और ये हमारा बाइनरी नंबर है, ठीक है। जीरो से लेके सेवन तक आप जानते हैं Octal होता है, जिसका बेस क्या होता है, एट। एट वाले बेस को हम क्या बोलते हैं, Octal बोलते हैं। और जिसका बेस टू होता है उसको हम क्या बोलते हैं, बाइनरी बोलते हैं, ठीक है। ये अब आप लोगों को पता है, ठीक है। जीरो से स्टार्ट होता है मेरा Octal और सेवन तक जाता है, और ये हमारा जीरो से लेके सेवन तक का बाइनरी नंबर है, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और इस चार्ट के हेल्प से इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। थ्री है, फोर है, फाइव है। थ्री फोर फाइव, तीन चार और पाँच है, ठीक है। तीन के लिए देखिए क्या लिखा है, जीरो एक एक, जीरो एक एक। चार के लिए क्या लिखा है, चार के लिए देखिए वन जीरो जीरो, एक जीरो जीरो। और पांच के लिए क्या लिखा है, देखिए आप पांच के लिए क्या लिखा गया है, one zero one, one zero one, ठीक है। ये ऐसे है, एरो बना देता हूं मैं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है, क्योंकि लिखने में ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है। ये आ गया, ठीक है। अब जब आप बाइनरी इसको लिख दिए हैं, बाइनरी में कन्वर्ट कर दिए हैं, तो आप सबको एक साथ लिख लीजिए, ठीक। उसके बाद मैंने बताया हुआ है कि जब आपको बाइनरी में आ गया नंबर, आप बाइनरी से हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है तो हम चार चार का पेयर बनाते हैं राइट साइड से। तो चार चार का पेयर बनाइए आप, चार का एक ये बन गया ग्रुप, ठीक है। चार चार का ग्रुप बनाएंगे तो एक ये बन जाएगा और एक ये बन जाएगा, ठीक। जीरो बच रहा है तो इसमें मैंने बताया था आप कितना भी जीरो ऐड कर सकते हैं, ऐड करके एक ग्रुप मैंने ये बना दिया, ठीक है। इस ग्रुप से मेरा निकल के क्या आएगा, जीरो आएगा। इस ग्रुप से निकल के क्या आ जाएगा, टू का पावर कैसे निकालते हैं आपको बताया मैंने, जैसे वन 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 जीरो है, ये होता है मेरा दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो और दो का पावर तीन। यहाँ से निकल के आता है जीरो, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ जीरो है तो जीरो वाले को हम खत्म कर देते हैं, ठीक है। ये खत्म हो गया। टू, दो का पावर एक हमारा कितना आता है, दो आता है। दो का पावर दो कितना आता है, चार आता है। और दो का पावर तीन कितना आता है, आठ आता है। इस सबको जोड़ दीजिए तो कितना निकल के आ जाएगा आपका, आठ चार बारह दो चौदह। यहाँ से कितना निकल के आ गया आपका? चौदह निकल के आ गया। और यहाँ से क्या निकल के आएगा आपको? देखिए ये ये मेरा क्या है? जीरो एक जीरो एक, जीरो दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो और दो का पावर तीन। जीरो जीरो वाला खत्म, दो का पावर जीरो एक और दो का पावर दो चार, ठीक है। तो चार और एक कितना निकल के आ गया यहाँ से मेरा? पाँच, चौदह और पाँच आ गया, ठीक है। और हम आपको बताए हुए हैं कि हम चौदह को कैसे लिखते हैं बाइनरी में। जब नौ तक हो जाता है तो दस के लिए हम ए लिखते हैं, बताया है मैंने, ग्यारह के लिए बी लिखते हैं, बारह के लिए सी लिखते हैं और तेरह के लिए डी लिखते हैं, चौदह के लिए ई लिखते हैं और पंद्रह के लिए हम क्या लिखते हैं? एफ लिखते हैं। तो चौदह के लिए हम क्या इसके जगह क्या लिख सकते हैं? ई लिख सकते हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ई और फाइव और इसका बेस कितना? सिक्सटीन, ठीक है। यही हमारा क्या हो गया? हेक्साडेसिमल हो गया। Octal में दिया था, मैंने इसको हेक्सा में कन्वर्ट कर दिया। ये भी आप अगर आपको कंफ्यूजन है तो देख सकते हैं, जैसे यहाँ जीरो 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 है, ठीक है, तो दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो। हम जान रहे हैं कि जहां पर भी जीरो हो वो खत्म हो जाता है, तो जीरो ही निकल के आएगा। ये वाला देखिए आप, जीरो जीरो एक है, दो का पावर जीरो, दो का पावर एक, दो का पावर दो, जीरो वाला खत्म, दो का पावर एक हम जानते हैं कितना होता है एक, तो यहाँ से क्या निकल के आता है एक। ये हमारा चार्ट था और ये एक एग्जाम्पल था, ठीक है। चलिए हम एक और एग्जाम्पल आपको करके दिखाते हैं। ये मेरा एग्जाम्पल टू है, चलिए हम इसको करते हैं। मेरे पास वैल्यू क्या दिया हुआ है? दो, चार और पाँच। दो को हम कैसे लिखेंगे? जीरो वन जीरो, जीरो एक जीरो। चार को कैसे लिखेंगे? एक जीरो जीरो। पाँच को कैसे लिखेंगे? एक जीरो एक। अब ये सबको एक साथ लिख देंगे, जीरो एक जीरो एक जीरो जीरो एक जीरो एक, ठीक है। अब चार चार का ग्रुप बनाएंगे, एक चार का ग्रुप ये बन गया, एक चार का ग्रुप ये बन गया, ये जीरो मेरा बच गया, इसके अंदर भी आप क्या लगा दिए, एक तीन जीरो लगा के एक चार का ग्रुप लगा दीजिए। यहाँ से निकल के आएगा आपका जीरो, यहाँ से निकल के आएगा आपको आठ, और ये कितना निकल के आएगा दो, आठ दो दस, कितना निकल के आएगा आठ और दो दस, यहाँ से दस निकल के आएगा, ठीक है। और दस के लिए मैंने ऑलरेडी आपको क्या बता लिखा है, दस के लिए बी होता है, तो इसके जगह हम क्या लिख सकते हैं, बी लिख सकते हैं। इस ग्रुप से मेरा क्या निकल के आएगा, चार और एक पाँच, पाँच निकल के आया, तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा, बी फाइव सिक्सटीन। यही हमारा क्या हो जाएगा, हेक्साडेसिमल हो जाएगा। अगर सपोज कीजिए आपको बोलता है कि आप Octal से बाइनरी में कन्वर्ट कीजिए, तो आपको कुछ नहीं करना है, मैंने ये बाइनरी का चार्ट बना दिया है, इसी चार्ट को याद रख लीजिएगा। अगर आपको बाइनरी बोलता सिर्फ निकालने के लिए इस क्वेश्चन में, सपोज कीजिए हेक्साडेसिमल निकालने के लिए नहीं बोलता, बाइनरी बोलता, तो यही आपका क्या हो जाता, बाइनरी हो जाता।
ठीक है, जीरो एक जीरो एक जीरो जीरो एक जीरो एक, इसका बेस टू, यही हमारा क्या हो जाता, बाइनरी हो जाता है, ठीक है। कुछ क्वेश्चन मैं आपको दूंगा प्रैक्टिस करने के लिए, आप उस क्वेश्चन का प्रैक्टिस कीजिए। यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको खुद से प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। और, और भी कन्वर्जन्स मैंने ऑलरेडी बता रखा है, उस सारी वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है, उससे जाके आप पूरा एक एक करके पढ़ सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।